रानी दुर्गावती श्री अन्न प्रोत्साहन योजना किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है? Rani Durgavati Shri Anna Protsahan Yojana has been launch by which state government? तो ये की गई है मध्य प्रदेश के द्वारा, यानी कि ऑप्शन ए is right. तो रानी दुर्गावती श्री अन्न प्रोत्साहन योजना मध्य प्रदेश राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई है। इसका उद्देश्य श्री अन्न यानी कि मोटा अनाज के उत्पादन को बढ़ावा देना है। योजना के अंतर्गत श्री अन्न, कोदो कुटकी, रागी, ज्वार, बाजरा आदि के उत्पादन करने वाले किसानों को प्रति किलो दस रुपये प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। और हम सभी जानते हैं कि 2023 को अंतर्राष्ट्रीय मिलेट वर्ष घोषित किया गया है। चर्चित चिन्नार वन्यजीव अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? The famous Chinnar wildlife sanctuary is located located in which state? तो ये है केरला में, यानी कि ऑप्शन बी is right. यानी कि चर्चित चिन्नार वन्यजीव अभयारण्य केरल राज्य में स्थित है। हाल ही में केरल में चिन्नार वन्यजीव अभयारण्य में यूरेशियन ऊदबिलाव देखा गया। यूरेशियन, अब जानते हैं यूरेशियन ऊदबिलाव के बारे में। यूरेशियन ऊदबिलाव यह एक ऊदबिलाव की प्रजाति है जो यूरेशिया में व्यापक रूप से फैली हुई है। यह आईयूसीएन की रेड सूची में निकट संकटग्रस्त सूची में शामिल किया गया है। और ये एक आश्चर्यजनक बात है कि ये जो ऊद यूरेशियन ऊदबिलाव है ये केरल में देखा गया है। और हम जानते हैं कि रेड डाटा बुक हमारी आईयूसीएन जारी करता है। इसरो के उपग्रह जी सैट ट्वेंटी को किस रॉकेट से लॉन्च किया जाएगा? ISRO satellite G sat twenty will be launch by which rocket? तो ये किया जाएगा फाल्कन नाइन से, यानी कि option C is right. ISRO के उपग्रह जी सैट ट्वेंटी को फाल्कन नाइन रॉकेट से लॉन्च किया जाएगा। फाल्कन नाइन स्पेस एक्स कंपनी का है। स्पेस एक्स एलन मस्क की कंपनी है जो कि वर्ल्ड के रिचेस्ट पर्सन है। स्पेस एक्स के फाल्कन नाइन रॉकेट से लॉन्च होने वाला यह भारत का पहला मिशन होगा। जी सैट ट्वेंटी एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट है जो high speed broadband internet connectivity, digital video और ऑडियो ट्रांसमिशन की सेवा देगा। जी सैट ट्वेंटी को 2024 की दूसरी तिमाही में लॉन्च किया जा सकता है। अब हम जानते हैं एक्स पी ओ सैट, जिसे एक्स रे पोलारीमीटर सैटेलाइट कहते हैं, इसे P P S L V C fifty eight के द्वारा, आदित्य एल वन को P S L V C fifty seven के द्वारा, चंद्रयान थ्री को एल वी एम थ्री के द्वारा छोड़ा गया। हाल ही में एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? Who has recently been awarded the M S Swaminathan award? तो ये दिया गया प्रोफेसर बी आर कंबोज को, यानी कि ऑप्शन ए is right. यानी कि हाल ही में एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार प्रोफेसर बी आर कंबोज को प्रदान किया गया। कंबोज को यह पुरस्कार ग्वालियर में वन हेल्थ वन वर्ल्ड पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में कर्नाटक के राज्यपाल थावरचंद गहलोत द्वारा प्रदान किया गया। प्रोफेसर बी आर कंबोज को यह पुरस्कार शिक्षा, अनुसंधान, प्रौद्योगिकी विकास और कृषि विज्ञान में विस्तार के लिए दिया गया। एम एस स्वामीनाथन को भारत में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है।